भाग नौ। देव मंदिर में। सवेरे बड़े तड़के ही अधिकारी पुजारिन नवकुमार के पास आई। उन्होंने देखा कि अभी तक नवकुमार सोए न थे। पूछा, अब बताइए, क्या करना चाहिए? नवकुमार ने कहा, आज से Kapal kundala मेरी धर्मपत्नी हुई। इसके लिए यदि मुझे संसार का त्याग भी करना पड़ेगा तो करूँगा। कन्यादान कौन करेगा? पुजारिन का चेहरा हर्ष से खिल उठा। मन ही मन सोचा, इतने दिनों बाद जगदम्बा की कृपा से जान पड़ता है मेरी कपालिनी का ठिकाना लगा। प्रकट कहा, मैं कन्यादान करूँगी। यह कहकर वह अपने कमरे में गई और एक पुरानी थैली में से एक पतरा निकाल लाई। पतरा पुराना ताड़पत्र का था। उसे मजे में देखकर उन्होंने कहा, यद्यपि आज लग्न नहीं है, लेकिन शादी में कोई हर्ज नहीं। गोधुली काल में कन्यादान करूँगी। तुम्हें आज केवल व्रत रहना होगा, शेष सांसारिक कार्य घर जाकर पूरा कर लेना। एक दिन के लिए तुम लोगों को छिपा कर रख सकूँगी, ऐसा स्थान मेरे पास है। आज यदि kapalik आएगा तो तुम्हें खोज ना पाएगा। इसके बाद शादी हो जाने पर कल सवेरे सपत्नी घर चले जाना। नवकुमार इस पर राजी हो गए। इस अवस्था में जहाँ तक संभव हो सका वहाँ तक यथाशास्त्र कार्य हुआ। शाम के लग्न में नवकुमार के साथ kapalik द्वारा पाली गई सन्यासिनी का विवाह हो गया। kapalik को कोई खबर नहीं लगी। दूसरे दिन सवेरे तीनों जन यात्रा का तैयारी करने लगे। अधिकारी उन्हें मेदिनीपुर की राह पर छोड़ आएँगी। यात्रा के समय Kapal kundala कालिका देवी को प्रणाम के लिए गई। भक्ति भाव से प्रणाम कर फूलों के पात्र से एक बिल्व पत्र उठाकर Kapal kundala ने देवी के चरणों पर चढ़ा दिया और ध्यानपूर्वक उसे देखती रही। लेकिन वह बिल्व पत्र गिर गया। Kapal kundala बड़ी ही भक्ति परायण है। बिल्वपत्र को दैव प्रतिमा चरण से अलग होते देखकर बहुत डरी। उसने यह हाल अधिकारी से भी कहा। अधिकारी भी दुखी हुई, बोली, अब दूसरा कोई चारा नहीं है, अब पति ही तुम्हारा धर्म है। पति यदि शमशान में भी जाए तो तुम्हें साथ ही जाना होगा, अतएव निःशब्द होकर चलो। सब लोग चुपचाप चले। बहुत दिन चढ़े वह लोग मेदिनीपुर की राह में पहुँचे। वहाँ तक पहुंचाकर अधिकारी विदा हुई। Kapal kundala रोने लगी। पृथ्वी में जो Kapal kundala को सबसे ज्यादा प्रिय था वह विदा हो रहा था। उससे अब मुलाकात नहीं होने को थी। अधिकारी भी रोने लगी। आँखों के आँसू पहुंचकर Kapal kundala को उसने धीरे से कहा, बेटी, तू तो जानती है, भगवती की कृपा से मुझे पैसों की कमी नहीं है। हिलजी का प्रत्येक व्यक्ति पूजा करता है। तेरी धोती के किनारे मैंने जो बाँध दिया है, उसे स्वीकार कर अपने पति को देकर कहना, पालकी आदि का प्रबंध कर लेंगे। बेटी, अपने को संतान समझकर मेरी याद भुला न देना। अधिकारी यह देखते हुए रोकर विदा हुई। Kapal kundala भी रोती हुई आगे बढ़ी। द्वितीय खंड, भाग एक, शाही राह पर। किसी लेखक ने कहा है, मनुष्य का जीवन काव्य विशेष है। Kapal kundala के जीवन काव्य का एक अध्याय समाप्त हुआ। इसके बाद नवकुमार ने मेदिनीपुर पहुंचकर अधिकारी को दिए हुए धन के बल से Kapal kundala के लिए एक दासी, एक रक्षक और एक कहार नियुक्त कर उसे पालकी पर चढ़ाकर आगे भेजा। पैसे अधिक न होने के कारण वह स्वयं पैदल चले। नवकुमार एक दिन पहले के परिश्रम से थके हुए थे। दोपहर के भोजन के बाद पालकी ढोने वाले कहार उन्हें पीछे छोड़कर बहुत आगे निकल गए। शाम हुई। ठंड के मौसम में चितरे हुए बादलों से आकाश भरा हुआ था। संध्या भी बीती। पृथ्वी ने अंधकार वस्त्र से अपने को ढक लिया। कुछ बूंदाबांदी भी होने लगी। नवकुमार Kapal kundala के साथ इकट्ठा होने के लिए बेचैन होने लगे। उन्होंने मन में सोचा था कि आगे की सराय में मुलाकात होगी, लेकिन पालकी वहाँ भी न थी। रात कोई नौ बजे का समय हो आया। नवकुमार तेज़ी से पैर बढ़ाते हुए आगे बढ़ रहे थे। एकाएक कोई कड़ी चीज़ उनके पैरों के नीचे आई और ठोकर लगी। पैर की ठोकर से वह वस्तु कड़कड़ा कर टूटी। नवकुमार खड़े हो गए। फिर पैर बढ़ाया, लेकिन फिर ऐसा ही हुआ। पैर से लगने वाली चीज़ को हाथ से उठाकर देखा, वह टूटा हुआ तख्ता था। आकाश के बादलों से घिरे रहने पर भी प्राय ऐसा अंधकार नहीं रहता कि कोई बड़ी वस्तु दिखाई न पड़े। सामने कोई बहुत बड़ी चीज़ पड़ी हुई थी। नवकुमार ने गौर से देखकर जान लिया कि वह चीज़ टूटी हुई पालकी है। पालकी देखते ही नवकुमार का हृदय काँप उठा और Kapal kundala की विपत्ति की आशंका हुई। पालकी की तरफ़ आगे बढ़ने पर किसी कोमल वस्तु को उनके पैर ने छुआ। यह स्पर्श कोमल मनुष्य जैसा जान पड़ा। तुरंत बैठकर हाथ से टटोल कर देखा कि मनुष्य शरीर ही था, लेकिन साथ ही कोई और सामान भी हाथ से लगा है। मनुष्य शरीर, लेकिन बर्फ़ जैसा ठंडा। नाड़ी देखी, चलती न थी। क्या यह मृत है? विशेष मन लगाकर देखा, सांस के आने जाने की आवाज़ सुनाई पड़ रही थी। सांस है तो नाड़ी क्यों नहीं चलती है? क्या यह रोगी है?
नाक पर हाथ रखकर देखा, सांस बिल्कुल जान न पड़ी। फिर यह शब्द कैसा? शायद कोई जीवित व्यक्ति भी यहाँ है, यह सोचकर उन्होंने पूछा, कोई यहाँ ज़िंदा है? धीमे स्वर में उत्तर मिला, है। तुम कौन हो? तुम कौन हो? नवकुमार को यह स्वर स्त्री के जैसा जान पड़ा। व्यग्र होकर उन्होंने पूछा, क्या Kapal kundala? Kapal kundala कौन है? मैं नहीं जानती। मैं राही हूँ। अवश्य ही डाकुओं के द्वारा लूटी गई हूँ। व्यंग सुनकर नवकुमार कुछ प्रसन्न हुए। पूछा, क्या हुआ है? डाकुओं ने मेरी पालकी तोड़ दी और मेरे एक रक्षक को मार डाला। बाकी सब भाग गए और डाकुओं ने मेरे अंग के सारे गहने लेकर मुझे पालकी से बाँध दिया। नवकुमार ने अंधकार में ही जाकर देखा कि वस्तुतः एक स्त्री पालकी में कसकर कपड़े से बंधी है। नवकुमार ने शीघ्रतापूर्वक उसके बंधन खोलकर पूछा, क्या तुम उठ सकोगी? स्त्री ने जवाब दिया, मेरे पैर में लाठी की चोट लगी है, पैर में दर्द है, फिर भी जरा सहायता मिलते ही उठ खड़ी होंगी। नवकुमार ने हाथ बढ़ा दिया। रमणी उसकी सहायता से उठी तो उसने पूछा, क्या चल सकोगी? इस प्रश्न का कोई जवाब न देकर युवती ने पूछा, आपके पीछे क्या कोई राही आ रहा था? नहीं। यहाँ से चट्टी कितनी दूर है? कितनी दूर है यह तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन जान पड़ता है निकट ही है। अंधेरी रात में अकेले जंगल में बैठकर क्या करूँगी? आपके साथ अगली मंजिल तक चलना ही उचित है। शायद कोई सहारा पाने पर चल सकूँगी। मुश्किल में संकोच करना मूर्खता है। मेरे कंधे का सहारा लेकर चलो। स्त्री ने भी मूर्ख का कार्य न किया। नवकुमार के कंधे का सहारा लेकर वह चली। सचमुच मंजिल करीब ही थी। उन दिनों मंजिल के करीब भी ऐसे बुरे कांड हुआ करते थे। इसमें डाकू कोई संकोच करते न थे। थोड़ी ही देर बाद नवकुमार उस स्त्री को साथ लेकर मंजिल जा पहुँचे। नवकुमार ने देखा इसी मंजिल में Kapal kundala भी पहुँच गई है। उनकी दासियों ने उनके लिए एक कमरा ले रखा था। नवकुमार ने अपने साथ आई इस युवती के लिए अपने बगल की कोठरी ठीक करके उसमें उसे बैठाया। आज्ञा अनुसार घर की मालकिन एक दिया उस कमरे में रख गई। दिए के प्रकाश में अब नवकुमार ने देखा कि वह युवती असाधारण सुंदरी है। उसके रंग रूप में उसके यौवन की शोभा श्रावण मास की भरी हुई नदी की तरह उछली पड़ती है। भाग दो, सराय में।
यदि वह युवती असाधारण सुंदर होती तो कहता, पुरुष पाठक, यह आपकी गृहिणी जैसी सुंदर है और सुंदरी पाठिका रानी, यह आपकी शीशे में पड़ने वाली परछाई जैसी है। ऐसा होने से रूप के वर्णन का जल्दी अंत हो जाता। दुर्भाग्यवश, यह सर्वांग सुंदरी नहीं है, इसीलिए निरस्त होना पड़ता है। यह निर्दोष सुंदरी नहीं है, यह कहने का पहला कारण यह है कि इसका शरीर मध्यम आकृति की अपेक्षा कुछ बड़ा है। दूसरे, नीचे का होंठ चपटा है। तीसरे, वास्तविक रूप में यह गोरी भी नहीं है। शरीर कुछ बड़ा अवश्य है, लेकिन हाथ, पैर, हृदय आदि सर्वांग सुडौल हैं। वर्षा काल में लता जैसे अपने पत्तों की बहुलता के कारण भरी पूरी और झलझलाती रहती है, वैसे ही इस कामनी की देहलता भी पूर्णता से झलझला रही है। अतएव शरीर के बहुत बड़े होने पर भी वह पूर्णता के कारण शोभा का ही कारण हो गया है, जिन्हें हम वास्तव में गौरांगी कहते हैं। उनमें किसी का रंग पूरे चाँद की चांदनी की तरह, किसी का रक्त सुबह की लाली के जैसा। इस युवती का वर्ण इन दो में कहीं भी नहीं, अतः इसे प्रकृत गौरांगी न कहे जाने पर भी इसका रंग मन को मोहने वाला अवश्य है। जो भी हो, यह श्याम वर्ण है। श्यामा या श्याम वर्ण कृष्ण का जो रंग वर्णित है, यह वह रंग नहीं है। पिघले सोने के जैसा श्याम वर्ण है। पूर्णचंद्र की चांदनी या हिम से ढके शिखर यदि गोरे वर्ण की सुंदरियों की प्रतिमाएँ हैं तो वसंत ऋतु की आम की मंजरी की शोभा इन श्याम वर्ण की सुंदरियों की प्रतिमा है। पाठकों में बहुत लोग गोरे रंग को पसंद करते होंगे, लेकिन यदि कोई श्याम रंग की माया से मुग्ध है तो हम उसे कमतर नहीं आंक सकते। यदि इस बात से किसी को उदासी होती है तो वह कृपा करके एक बार आम के नए बौर पर विचरने वाले भंवरे की तरह इस उज्जवल श्याम वर्ण के माथे को याद करें। उस सप्तमी के चाँद की तरह माथे के नीचे की भौहों को याद करें। पके हुए आम के फूलों के जैसे रंगों वाले गालों को याद करें। उसके बीच उठी हुई नाक को याद करके युवती को सुंदरियों की प्रधान समझकर और अनुभव कर सकेंगे। दोनों आँखें एकदम बड़ी बड़ी नहीं है, लेकिन बड़ी ही काली सुरेखा वाली हैं और उनमें बड़ी ही चमक है। उसकी नज़र स्थिर लेकिन भीतर तक भेदने वाली है। यदि तुम्हारे ऊपर उसकी दृष्टि पड़े तो यही समझोगे कि वह तुम्हारे हृदय तक का हाल देख रही है। देखते देखते उस मर्म भेदी दृष्टि से भाव बदल जाते हैं। आँखें सुकोमल, स्नेहमय रस से गली जाती हैं और कभी कभी उसमें सुख से पैदा हुई थकान ही दिखाई देती है। मानो वह नयन नहीं, कामदेव की स्वप्न शैया है।
कभी तड़प से फैली काम रस से चमकती रहती हैं। कभी उस चपल दृष्टि में मानो बिजली कौनती रहती है। मुख की कांति में कहीं न जा सकने वाली शोभा है। पहली चारों तरफ़ चलने वाली बुद्धि का प्रभाव, दूसरी महान खुद की गरिमा। इस कारण जब वह मराल पक्षी की तरह गर्दन टेढ़ी कर खड़ी होती है तो सहज ही जान पड़ता है कि यह सुंदरी कुल पर शासन करने वाली है। सुंदरी की उम्र कोई सत्ताईस वर्ष की होगी, मानो भादो मास की भरी हुई नदी। भादो मास के नदी जल की तरह रूप राशि झलझला रही है, उछली पड़ती है। वर्षा की अपेक्षा नयन की चारों तरफ़ उस सौंदर्य का बहाव मन को मोहने वाला है। पूर्ण यौवन के कारण समूचा शरीर थोड़ा चंचल है। बिना वायु के नई सर्दी की नदी जैसे धीमे धीमे चंचला होती है, ठीक वैसी ही चंचल। वह चंचलता क्षण क्षण पर नए नए शोभा के विकास के कारण है। नवकुमार निमेश शून्य हो उस नित्य नव शोभा को निहार रहे थे। सुंदरी नवकुमार को अपलक आँखें देखकर बोली, आप क्या देखते हैं? मेरा सौंदर्य? नवकुमार भले आदमी थे। चकित होकर शर्मा कर उन्होंने आँखें नीची कर ली। नवकुमार को निरुत्तर देखकर अपरिचित रमणी ने फिर हंसकर कहा, आपने क्या किसी युवती को देखा नहीं है? अथवा मैं ही बहुत सुंदर दिखाई देती हूँ? यह बात सहज ही कही गई होती तो तिरस्कार जैसी जान पड़ती, लेकिन रमणी ने जिस हँसी के साथ कहा था, उससे व्यंग के अतिरिक्त और कुछ जान नहीं पड़ा। नवकुमार ने देखा कि रमणी बड़ी स्पष्टवादी है, फिर भला स्पष्टवादी की बात का जवाब क्यों न देते? बोले, मैंने युवतियों को देखा है, लेकिन ऐसी सुंदरी नहीं। रमणी ने गर्व से पूछा, क्या एक भी नहीं? नवकुमार के हृदय में Kapal kundala का रूप जाग रहा था। उन्होंने भी गर्व से उत्तर दिया, एक भी नहीं, ऐसा तो नहीं कह सकता। पत्थर पर मानो लोहे का आघात हुआ। उत्तर देते हुए सुंदरी ने कहा, तब तो ठीक है। क्या वह आपकी गृहिणी है? क्यों? गृहिणी मन में क्या सोचती हो? बंगाली लोग अपनी गृहिणी को सबसे ज़्यादा सुंदर समझते हैं। मैं बंगाली अवश्य हूँ, लेकिन आप भी तो बंगाली की तरह ही बातें कर रही हैं। तो आप किस देश की हैं? युवती ने अपनी पोशाक की लटक देखकर कहा, अभागिनी बंगाली नहीं है, पश्चिम प्रदेशवासी मुसलमान है। नवकुमार ने मज़े में देखकर सोचा, पहनावा तो ज़रूर पश्चिम देशीय मुसलमानों की तरह है, लेकिन बोली बिल्कुल बंगालियों जैसी है। थोड़ी देर बाद तरुणी ने कहा, महाशय, बातचीत के चतुर तरीके से आपने मेरा परिचय तो ले लिया, अब आप अपना परिचय दें। जिस घर में वह अद्वितीय रूप सी गृहिणी है, वह घर कहाँ है?
मेरा घर सप्तग्राम है। विदेशनी ने कोई उत्तर न दिया। सहसा मुँह फेर कर वह दीपक जलाने लगी। थोड़ी देर बाद बिना मुँह उठाए ही बोली, दासी का नाम मोती है। महाशय का नाम क्या है? सुन सकती हूँ? नवकुमार शर्मा। दीपक बुझ गया। भाग तीन। सुंदरी संदर्शन। नवकुमार ने गृह स्वामिनी को बुलाकर दूसरा दीपक लाने के लिए कहा। दूसरा दीपक लाए जाने के पहले नवकुमार ने उस सुंदरी को एक दीर्घ निश्वास लेते सुना। दीपक लाए जाने के थोड़ी देर बाद ही वहाँ एक नौकर वेश में मुसलमान उपस्थित हुआ। विदेशनी ने उसे देखकर कहा, यह क्या? तुम लोगों को इतनी देर क्यों हुई? और सब कहाँ हैं? नौकर ने कहा, पालकी ढोने वाले सब मतवाले हो रहे थे। उन सबको इकट्ठा करके लाने में हम लोग पालकी से बहुत ही पीछे छूट गए। इसके बाद टूटी पालकी और आपको न देखकर हम लोग पागल से हो गए। अभी कितने ही उसी जगह हैं, कितने दूसरी जगह आपको खोजने में गए हैं। मैं खोजने के लिए इधर आया। मोती ने कहा, उन सबको ले आओ। नौकर सलाम कर चला गया। विदेशनी कुछ समय तक ठुड्डी पर हाथ रखे बैठी रही। नवकुमार ने विदा होना चाहा। इसके बाद मोती बीबी ने सपने से जाग कर एकाएक खड़ी होकर पूछा, आप कहाँ रहेंगे? यहीं बगल के कमरे में। आपके कमरे में सामने एक पालकी रखी थी, क्या आपके साथ कोई है? मेरी स्त्री मेरे पास है। मोती बीबी ने फिर व्यंग का अवकाश पाया। क्या वही अद्वितीय रूपवती है? देखने से स्वयं समझ सकेंगी। क्या मुलाकात हो सकेगी? हर्ज ही क्या है? तो कृपा कीजिए ना, अद्वितीय रूपवती को देखने की बड़ी इच्छा हो रही है। आगरे जाकर मैं कहना चाहती हूँ, लेकिन अभी नहीं, अभी आप जाएँ, थोड़ी देर बाद मैं खबर दूँगी। नवकुमार चले गए। थोड़ी देर बाद बहुत तेरे आदमी दास, दासी और वाहक संदूक आदि लेकर उपस्थित हुए। एक पालकी भी आई, उसमें एक दासी थी। इसके बाद नवकुमार के पास खबर आई, बीबी आपको याद करती हैं। नवकुमार मोती बीबी के पास फिर वापस आए। देखा, इस बार दूसरा ही बदला हुआ रूप है। मोती बीबी ने पुराने कपड़े बदल कर सोने के अलंकारों से सजी हाथ के काम की वेशभूषा पहनी है। सोनी देह अलंकारों से सज गई है। जिस जगह जो पहना जाता है, कानों में, कमर में, गाल में, आंखों की बगल में, गले में, हृदय पर, बाजुओं आदि सब जगह सोने के आभूषण में हीरे आदि रत्न झलक रहे थे।
नवकुमार की आँखें नाच उठी। अधिकांश स्त्रियाँ अधिक आभूषण पहन लेने पर दीप्तिहीन हो जाती हैं। अनेक सजाई गई पुतली की तरह दिखाई देने पड़ती हैं। लेकिन मोती बीबी दीप्तिहीनता में नहीं आई थी। अपने ऊपर उत्पन्न नक्षत्रों से सजे आकाश की तरह उसकी देह पर अलंकार शोभा दे रहे थे। शरीर की माधुरी पर वह अलंकार मिलकर अद्भुत छटा दिखा रहे थे। शरीर का सौंदर्य और बढ़ गया था, मोती बीबी ने नवकुमार से कहा, महाशय, चलिए, आपकी पत्नी के साथ परिचय प्राप्त कराएँ। इसके लिए अलंकार पहनने की तो कोई ज़रूरत नहीं थी। मेरे परिवार में तो गहना है नहीं। गहनों को दिखाने के लिए ही पहन लिया है। आप नहीं जानते, स्त्रियों के पास गहने रहें और ना दिखाएँ, यह हो ही नहीं सकता। यह स्त्री प्रकृति है। खैर, चलिए चलें। नवकुमार मोती बीबी को साथ लेकर चले। जो दासी पाल की पराई थी, वह भी साथ चली। इसका नाम पेशमन है। Kapal kundala दुकान जैसे कमरे की मिट्टी के फर्श पर बैठी थी। एक धीमी रोशनी का दीपक जल रहा था। बंधी हुई उलझी केश राशि पीछे के हिस्से में अंधकार किए हुए थी। मोती बीबी ने पहले उन्हें जब देखा तो होठ के किनारे की ओर आँखों में कुछ हँसी की रेखा दिखाई दी। अच्छी तरह देखने के लिए वह दीपक उठाकर Kapal kundala के चेहरे के पास ले आई, लेकिन देखते ही हँसी उड़न छू हो गई। मोती बीबी का चेहरा गंभीर हो गया। वह अपलक नेत्रों से सौंदर्य देखती रही। कोई कुछ न बोला। मोती मुग्ध थी। Kapal kundala कुछ विस्मित थी। थोड़ी देर बाद मोती बीबी अपने शरीर से गहने उतारने लगी। इस तरह अपने शरीर से गहने उतारकर वह एक एक करके Kapal kundala को पहनाने लगी। Kapal kundala कुछ न बोली। नवकुमार कहने लगे, यह क्या करती हैं? मोती बीबी ने इसका कोई जवाब नहीं दिया। अलंकार सज्जा समाप्त कर और अच्छी तरह निरख कर मोती बीबी ने कहा, आपने सच कहा था, ऐसे फूल राजसी उद्यान में भी नहीं खिलते। दुख यही है कि इस रूप राशि को राजधानी में न दिखा सकी। यह गहने इसी शरीर के उपयुक्त हैं, इसीलिए मैंने पहना दिए हैं। आप ही इन्हें देखकर कभी कभी स्पष्टवादी विदेशनी को याद किया करेंगे। नवकुमार ने चमत्कृत होकर कहा, यह क्या? यह सब बहुमूल्य अलंकार हैं। मैं इन्हें क्यों लूँ? मोती, ईश्वर की कृपा से मेरे पास बहुत हैं। मैं गरीब ना होंगी। इन्हें पहनाकर यदि सुखी होती हूँ तो उसमें व्यवधान क्यों उपस्थित करते हैं? यह कहती हुई मोती बीबी दासी के साथ वापस चली गई। अकेले में पहुँचने पर पेशवन ने मोती बीबी से पूछा, बीबी, ये शख्स कौन है? मुसलमान युवती ने उत्तर दिया, मेरा खसम। भाग चार, पालकी सवारी से।
अब उन गहनों की क्या दशा हुई सुनो। मोती बीबी ने गहना रखने के लिए हाथी दांत का बना एक बक्स भेज दिया। उस संदूक पर चांदी जड़ी हुई थी। डाकुओं ने बहुत थोड़ी ही चीज़ें लूटी थीं। पास में जो कुछ था वही लूटा। इसके अतिरिक्त पीछे सेवकों के पास जो था वह बच गया। नवकुमार ने दो एक गहने Kapal kundala के शरीर पर छोड़कर शेष सबको संदूक में रख लिया। दूसरे दिन सवेरे मोती बीबी ने वर्धमान की तरफ़ और नवकुमार ने सप्तग्राम की तरफ़ यात्रा की। नवकुमार ने Kapal kundala को पालकी पर बैठा गहनों का संदूक साथ ही रख दिया। कहार सहज ही नवकुमार को पीछे छोड़ आगे बढ़ गए। Kapal kundala पालकी का दरवाज़ा खुला रख चारों तरफ़ देखती हुई जा रही थी। एक भिक्षुक उसे देख दौड़ लगाकर भीख माँगता हुआ पालकी के साथ साथ चलने लगा। Kapal kundala ने कहा, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, तुम्हें क्या दूँ? भिक्षुक ने Kapal kundala के अंग पर के गहने दिखाकर कहा, यह क्या कहती हो माँ? तुम्हारे पास हीरे मोती के गहने हैं, तुम्हारे पास क्यों नहीं? Kapal kundala ने पूछा, गहना पा जाने से तुम संतुष्ट हो जाओगे? भिक्षुक कुछ विस्मित हुआ। भिक्षुक की आशा असीमित होती है और बोला, क्यों नहीं माँ? Kapal kundala ने अकपट हृदय से कुल गहने मैं संदूक के भिकमंगे को दे दिए, शरीर के गहने भी उतार कर दे दिए। भिक्षुक बेचैन हो गया, दास दासी कोई भी जान न सका। भिक्षुक का बेचैन भाव क्षण भर का था। इधर उधर देखकर एक सांस से एक तरफ़ भागा। Kapal kundala ने सोचा, भिक्षुक भागा क्यों? भाग पाँच, स्वदेश में। नवकुमार Kapal kundala को लिए हुए स्वदेश पहुँचे। नवकुमार के पिता नहीं थे। घर में विधवा माता थी और दो बहनें थीं। बड़ी विधवा थी जिससे पाठक लोग परिचित न हो सकेंगे। दूसरी श्यामा सुंदरी सधवा होकर भी विधवा है क्योंकि वह कुलीन की स्त्री है। वह दो एक बार हम लोगों को दर्शन देगी। दूसरी स्थिति में यदि नवकुमार एक ऐसी सन्यासिनी से विवाह करके घर लाए होते जिसके कुल का पता न हो तो उनके आत्मीय स्वजन कहाँ तक संतुष्ट होते, यह बताना कठिन है। किंतु वास्तव में उन्हें इस विषय में कोई क्लेश उठाना न पड़ा। सभी लोग उनके वापस पहुँचने में इतने हताश हो चुके थे। सहयात्रियों ने लौटकर बात उड़ा दी थी कि नवकुमार को शेर ने मार डाला। पाठक सोच सकते हैं, इन सच बोलने वालों ने आत्मविश्वास के बल पर ही ऐसा कहा होगा तो यह ठग की कल्पना शक्ति का अपमान करना होगा। लौटकर वापस आने वालों ने कितने ही यात्रियों ने यहाँ तक कह दिया था कि नवकुमार को बाघ द्वारा डराए जाते हुए उन्होंने अपनी आँखों से देखा है। कभी कभी तो उस शेर को लेकर आपस में बहस हुई। कोई कहता, वह आठ हाथ लंबा रहा होगा। दूसरे ने कहा, नहीं नहीं, वह पूरा चौदह हाथ लंबा था।
इस पर पूर्व परिचित यात्री ने कहा, जो भी हो, मैं तो बाल बाल बच गया। बाघ ने पहले मेरा पीछा किया था, लेकिन मैं भाग गया, बड़ी चालाकी से भागा। किंतु क्या कहें, नवकुमार बेचारा भाग ना सका। वह साहसी न था। यदि भागता तो शायद मेरी तरह वह भी बच जाता। जब यह सब गप नवकुमार की माता के कानों में पहुँची तो घर में रोने से वह कोहराम मचा कि कई दिनों तक शांत न हुआ। एकमात्र पुत्र की मृत्यु की खबर से माता जैसे मर ही गई। ऐसे समय जब नवकुमार स्त्री के साथ घर वापस लौटे तो कौन पूछे कि वह किस जाति की है और किसकी कन्या है। मारे प्रसन्नता के सब दीवाने थे। नवकुमार की माता ने बड़े आदर के साथ बहू को घर में बैठाया। जब नवकुमार ने देखा कि घरवालों ने Kapal kundala को सादर ग्रहण कर लिया तो उनके हृदय में अपार आनंद प्राप्त हुआ। यद्यपि उनके हृदय में Kapal kundala का निवास हो रहा था, फिर भी घर में कहीं अनादर न हो, इस भय से अब तक उन्होंने विशेष प्रेम के कोई लक्षण दिखाए न थे। यही कारण था कि उस समय वह अकस्मात Kapal kundala के विवाह के प्रश्न पर मौन धारे हुए थे। यही कारण था कि रास्ते में घर तक न आने पर नवकुमार ने प्रेम की भाषा में बातचीत नहीं की थी। उन्होंने अब तक प्रेम के सागर में प्रीति की वायु को बहने ही न दिया था, लेकिन वह आशंका दूर हो गई। तेज़ी से बहने वाली जल राशि को जिस प्रकार बाँध से बाँध दिया जाए और बाँध टूटने पर जल का बहाव उछल पड़े, वही दशा नवकुमार की हुई। यह प्रेम का प्रकट करना केवल बातों में नहीं होता था, लेकिन Kapal kundala को देखते ही आँसू से भरी आँखें ही अपलक आँखें बनी देखती रह जाती हैं, उससे ही प्रकट होता है। जिस प्रकार बिना किसी मतलब के ही एक मतलब की कल्पना कर वह Kapal kundala के पास आते, इससे प्रकट होता है। बिना प्रसंग के जिस प्रकार बातों में Kapal kundala का प्रसंग उठाया करते, उससे प्रकट होता है। यहाँ तक कि उनकी प्रकृति भी बदलने लगी। जहाँ चंचलता थी वहाँ गंभीरता आने लगी, जहाँ अनमने रहते थे वहाँ वह हर समय प्रसन्न रहने लगे। नवकुमार का चेहरा सदा प्रसन्नता से खिला रहने लगा। उनके हृदय में प्रेम उत्पन्न हो जाने के कारण हर एक के प्रति स्नेह का बर्ताव होने लगा। बैरागी लोगों के प्रति भी स्नेह का बर्ताव होने लगा। जहाँ वह बस एक मनुष्य थे, अब प्रेम से भरे पात्र हो गए थे। पृथ्वी मानो सत्यकर्म साधने के लिए ही है। नवकुमार के चरित्र से यही दिखाई देने लगा। समूचा संसार सुंदर दिखाई देने लगा। सच्चा प्रेम कर्कश को भी मधुर बना देता है, असत्य को सत्य, पापी को पुण्यात्मा और अंधकार को रोशनी से भरपूर बना देता है। और Kapal kundala, उसका क्या भाव था? चलिए एक बार उसका भी दर्शन कर लेते हैं।